अगेन welcome करता हूं एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों अगर आप नए हैं, पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं, पहली बार हमारी वीडियो पे देखने आए हैं, तो आपको बताना चाहूंगा आपका सपना Indian Army में जाने का जरूर होगा, तभी आप इस वीडियो को देखकर आए होंगे। निश्चित रहिए, आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। आप किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं, आपको फुल गाइडेंस यहाँ पे मिली जाएगी। लेकिन उसके पहले मैं बता दूं कि जो भर्ती आज मैं आपको बताने जा रहा हूं वो एक पर्टिकुलर स्टेट के लिए है, लेकिन बाकी स्टेट वाले क्या करेंगे उनको भी पूरी हेल्प करूंगा। पूरी कोशिश है कि उनको मैं पूरा गाइड कर सकूं। चाहे आप एक नए पर्सन हैं जिसको कुछ भी नहीं पता Indian Army का, उसको भी मेरी कोशिश है कि पूरी गाइडेंस जो है वो मिले। सबसे पहले बता दूं कि ये जो अभी भर्ती आई है ये मेघालय स्टेट के लिए आई है। मेघालय की आप किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं, आप इस भर्ती में एलिजिबल हैं। देखिए Indian Army की बहुत सारी रिक्रूटमेंट की पोस्टें होती हैं, ठीक है। फिलहाल मेघालय में जो आई है वो soldier general duty, soldier technical, soldier tradesman tenth वाला और सोल्जर ट्रेड्समैन 8वीं पास के लिए आई है, ठीक है। मैं आपको बता दूं आप किसी भी स्टेट के रहने वाले होंगे, आप याद रखिएगा जनरल ड्यूटी के लिए साढ़े सत्रह साल से लेके 21 साल तक एज लिमिट होती है। बाकी जितनी भी पोस्टें मैंने आपको तीन बताई उनकी मैक्सिमम 23 ईयर तक होती है। आप किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं, याद रखिएगा इसमें कोई रिलैक्सेशन एज में नहीं मिलती है, आपको इतनी एज के साथ ही अप्लाई करना होगा। इसमें कोई कैटेगरी की आपको रिलैक्सेशन नहीं मिलेगी। हाइट की बात करूं तो फिलहाल मेघालय में 160 है जनरल ड्यूटी के लिए, टेक्निकल के लिए 157, ट्रेडमैन के लिए 160 और ट्रेड्समैन के लिए 160 तकरीबन रखी गई है। दोस्तों आप किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं ना, याद रखिएगा क्वालिफिकेशन सबकी सेम है। तो चलिए इसको भी हम जान लेते हैं। तो देखिए इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है जनरल ड्यूटी के लिए वो है टेंथ पास। टेंथ में आपके 45% मार्क्स ओवरऑल होने चाहिए। एक एक सब्जेक्ट में पूछूं तो पासिंग मार्क्स होने चाहिए, जिसे हम 33% कहते हैं। अब ग्रेड में अगर मैं बात करूं तो सी ग्रेड ओवरऑल आपका होना चाहिए। दोस्तों सोल्जर टेक्निकल के लिए आप 12वीं पास होने चाहिए और आपने physics, chemistry, math and English जो है वो पढ़ा होना चाहिए। याद रखिएगा टोटल ओवरऑल परसेंटेज 50% होनी चाहिए और एक एक सब्जेक्ट में 40% तो होने ही चाहिए। ट्रेडमैन के लिए बस 10वीं पास चाहिए और आप सभी सब्जेक्टों में पास होने चाहिए, स्टैचू कहीं नहीं होना चाहिए, 33% हर सब्जेक्ट में होने चाहिए। सेम आपका 8वीं पास ट्रेडमैन के लिए भी है, ये बात ध्यान रखिएगा। यहां पर भी बस 33% हर सब्जेक्ट में होने चाहिए। चेस्ट सबकी सेम आपको देखने को मिलेगी, फैलाने के बाद 5 सेंटीमीटर फुलाना आनी चाहिए। दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन आपके सामने है, या फिर आप अदर स्टेट के भी रहने वाले हैं, आप अपनी स्टेट की देखना चाहते हैं क्या हाइट है क्या चेस्ट है, तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा समझ आएगा डॉट इन का। चलिए छोड़िए, मैं आपको डायरेक्ट बताता हूं कैसे आप देख सकते हैं। आप गूगल में जाएंगे, और सर्च करेंगे। क्या सर्च करेंगे? समझ आया क्या? क्या समझ आया क्या आप सर्च करेंगे। देखिए ये पहले नंबर पे जो वेबसाइट आपको देखने को मिलेगी ये वाली, ठीक है, ये वाली। आपको क्या करना है, बस यहाँ पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने सबसे पहले Indian Army Rally Bharti का ही शेड्यूल आएगा। उसके बाद और सारी कई वैकेंसियां हैं। अगर मैं कल कोई और भर्ती अपडेट करता हूँ कोई बात नहीं, आप नीचे थोड़ा आ जाइएगा, नीचे आपको मिल जाएगी। तो फिलहाल आप यहाँ पे आएंगे। जो लोग मेघालय के होंगे वो अपनी स्टेट यहाँ ढूंढेंगे। देखिए जैसे यहाँ पे आंध्र प्रदेश है, असम है, है ना, सबकी तो सबकी नोटिफिकेशन यहाँ पे होती है। जिनकी हो चुकी है उनकी डेट भी आपको मिल जाएगी, जिनकी आने वाली है। आप जैसे देखिए ये 19 अप्रैल से 21 मार्च के बीच में आंध्र प्रदेश की आती है। इसका मतलब ये है कि अभी कुछ दिनों में ही आंध्र प्रदेश की भर्ती आने वाली है। तो इस तरह से आप डेट नोटिस कर लीजिएगा। फिलहाल के लिए मैंने बात की है मेघालय की, तो मैं आपको मेघालय के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे नोटिफिकेशन, ये देखिए ये जो नोटिफिकेशन का लिंक है आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको लिंक दिया गया है, आप लोग यहाँ से इस नोटिफिकेशन का लिंक डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। ये डायरेक्ट मैंने Indian Army की वेबसाइट से लिंक दिए होते हैं सारे। चलिए वापस चलते हैं यहाँ पे और कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें बताता हूं। देखिए जो मेघालय की भर्ती है वो किस तरह से होने जा रही है समझिए। ग्राउंड में सबसे पहले आपको बुलाया जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। वो ग्राउंड रैली होगी 7 मार्च से लेके 16 अप्रैल के बीच में। अब इस रैली में जाने के लिए चाहे आप किसी भी स्टेट के हैं, याद रखिएगा आपको एक रजिस्ट्रेशन करनी पड़ती है। जब आपकी स्टेट की भी भर्ती आएगी ना तब भी आपको एक रजिस्ट्रेशन करनी होगी, उसके पहले वो आपको रैली की डेट बता देंगे, ठीक है। तो जैसे अभी मेघालय है तो मेघालय वालों को एक रजिस्ट्रेशन करनी है, उस रजिस्ट्रेशन का एक टाइम पीरियड है, वो टाइम पीरियड है 27 फेब से लेके 28 मार्च। उसी तरह जब आपकी स्टेट की नोटिफिकेशन आएगी तो आपको भी रजिस्ट्रेशन करने का पूरा टाइम पीरियड बता दिया जाएगा। इस भर्ती में आपको जो एडमिट कार्ड लेके जाना होता है वो जब आप रजिस्ट्रेशन कर देते हैं उसके बाद डाउनलोड होता है कुछ दिन पहले, जैसे इनका उनतीस मार्च से लेके 1 अप्रैल है, तो जब भी आपकी भर्ती होगी उसके पहले वो बता देंगे कि आपको कब वो एडमिट कार्ड मिलेगा। अब देखिए बात आती है ये रजिस्ट्रेशन कहां पे करनी होती है या फिर कैसे करते हैं। दोस्तों इसके लिए फिलहाल Indian Army की ऑफिशियल वेबसाइट है join Indian army dot nic dot in. आपको मैं वेबसाइट भी बताऊंगा, उसके पहले पूरी गाइडेंस देना चाहूंगा कि आखिर Indian Army की भर्ती के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं। फिलहाल तो अगर आप इसी पेज पे आते हैं जो मैंने आपको जस्ट बताया, तो यहां पे भी Apply Online का अगर आप देख पाएंगे तो आपको एक लिंक यहां पे दिख रहा है। आपको क्या करना होता है, यहां पे क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस तरह से आपके सामने Indian Army की वेबसाइट ओपन हो जाती है। देखिए यहाँ पे थोड़ा टाइम ले रही है, कोई बात नहीं, क्योंकि हैवी वेबसाइट है, काफी ज्यादा लोग इसमें रजिस्ट्रेशन कर रहे होते हैं। याद रखिएगा रजिस्ट्रेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसकी कोई आपको पैसा नहीं देना है। आप इस पेज पे आके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन के लिए मैंने आपको बता दिया कि ये वीडियो आप लोग देख लीजिएगा, इस पेज पे आपको बहुत बेनिफिट होगा, ठीक है।
और अगर आप बाकी क्वालिफिकेशन जानना चाहते हैं अदर पोस्टों के लिए आप ये वीडियो देख लीजिएगा। आप जब हमारे चैनल पे विजिट करेंगे तो आपको यहाँ पे एक प्लेलिस्ट करके ऑप्शन आएगा, इस प्लेलिस्ट पे आइए और आपको यहाँ पे Indian Army की सिलेक्शन की वीडियो भी मिल जाएगी। काफी सारी वीडियोस हैं जो हमने Indian Army से रिलेटेड डाली हुई है। अब बात करते हैं दोबारा नोटिफिकेशन के ऊपर वापस आ जाते हैं तो डेट आपको पता चल गई। देखिए इसमें कुछ रिलैक्सेशन मिल जाती है अगर आपके पास Indian Army के रिलेशन सर्टिफिकेट हो, यानी कि Indian Army में कोई पर्सन है और आपने मिलकर उसके साथ, जैसे आपके पापा या भाई है या किसी ने आपको गोद लिया है, उन लोगों के पास एक सर्टिफिकेट होता है, उसे कहते हैं रिलेशन सर्टिफिकेट। तो दोस्तों यहां पर आप लोगों को ये छूट जो है वो मिलती है। दो सेंटीमीटर की आपको हाइट में छूट मिल जाती है और एक सेंटीमीटर की चेस्ट में छूट आप लोगों को मिल जाती है। वेट में दो केजी की छूट आप लोगों को यहां पे देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। अगर कोई स्पोर्ट्स पर्सन होगा तो उसको भी यहां पर जो छूट है वो मिल जाती है, ये बात ध्यान रखिएगा। आपकी फर्स्ट सेकंड पोजीशन होनी चाहिए, दो सेंटीमीटर की, तीन चेस्ट की और पांच वेट की, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे कुछ सिलेक्शन प्रोसेस। देखिए जब आप ग्राउंड में जाते हैं तो आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होता है, जिसमें दो ग्रुप बनते हैं, ग्रुप वन, ग्रुप टू। ग्रुप वन में कौन लोग होते हैं जिनकी रनिंग पांच मिनट से लेकर तीस सेकंड के बीच में कवर होती है। ग्रुप टू में वो लोग आते हैं जिनकी रनिंग पांच मिनट से लेकर 45 सेकंड के बीच में आती है। मैं आपको बोलना चाहूंगा आप अपना स्टेमिना अच्छा बनाइए, क्योंकि काफी सारे बच्चे पांच मिनट के अंदर अंदर रनिंग कंप्लीट कर देते हैं, ठीक है। अगर आप पहले ग्रुप में आएंगे 60 मार्क्स मिलेंगे, सेकंड ग्रुप में आएंगे 48 मार्क्स मिलेंगे। उसके बाद एक डिच जंप होता है, वो आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है, उसका कोई मार्क्स नहीं होता। दोस्तों आपके कुछ पुलअप्स होते हैं, एक डंडा होता है उसको पकड़कर ऊपर नीचे जिसे हम करते हैं लटकना जिसे हम कहते हैं। अगर आप टेन पूरे मारते हैं तो आपको 40 मार्क्स मिलते हैं। अगर आपने एक कम मारा तो 33, उससे एक कम मारा तो 27, एक और कम मारा 21। तो मिनिमम आपको 16 पुलअप तो लेने ही पड़ेंगे, 6 पुलअप सॉरी आपको लेने पड़ेंगे। इससे कम मारेंगे तो आप फेल हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद जिगजैग बैलेंस होता है, इसको भी आपने क्वालिफाई करना है। एक डंडा होता है बस उसके ऊपर आपने चल के दिखाना होता है। दोस्तों उसके बाद आपकी हाइट, चेस्ट को नापा जाता है और मेडिकल होता है, रिटर्न होता है और लास्ट में आके कुछ आपके डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं और कुछ रैली में भी जो डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं वो भी आपको बताता हूँ। प्लस आपका एडमिट कार्ड चाहिए होता है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट चाहिए होता है, कास्ट सर्टिफिकेट सबको नहीं चाहिए, रिलीजन सर्टिफिकेट सबको नहीं चाहिए, स्कूल करेक्टर सर्टिफिकेट ले जाइए, करेक्टर सर्टिफिकेट ले जाइए, पुलिस सरपंच जो भी आपके एरिया आता है उसके अंडर, अनमैरिड सर्टिफिकेट जो लोग 21 साल से कम है उनको देना होता है, और रिलेशनशिप सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, एनसीसी सर्टिफिकेट सबको नहीं चाहिए। Standard of weight, weight of height chart will be standard for all category personnel, the chart is based on MFD, ये भी सबको नहीं चाहिए। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट सबको नहीं चाहिए। एक दोस्तों एफिडेविट होता है टेन रुपीस का, ये भी आप भर्ती में जरूर लेके जाइएगा, ये नोटरी से बनवा लीजिएगा, इसका फॉर्मेट इसी पीडीएफ में है वो मैं आपको बता दूंगा। और bank passbook, PAN card, Aadhaar card, इसमें से कोई भी एक चीज आप ले जाइए जिसके ऊपर आपकी फोटो हो, ठीक है। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो मैंने आपको बताए हैं।
वो जो एफिडेविट की मैंने आपके साथ बात की है, याद रखिएगा वो ये फॉर्मेट है जो आपको मिल जाएगा, format of affidavit relationship certificate, sorry ये नहीं है, नीचे बताता हूँ, स्टैंडर्ड वेट का है, नीचे चलते हैं तो ये आप देख सकते हैं, नहीं ये भी नहीं है, आजकल इन्होंने लगता है कि नया इसमें अपडेट किया है एथलीट कुछ प्रोग्राम्स। चलिए नीचे आते हैं तो ये है format for non judicial stamp paper. तो दोस्तों ये फॉर्मेट है जो आप लोगों को दस रुपए के स्टाम्प पेपर पे प्रिंट करवा के इनको देना है, सबमिट करना है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, आपको फॉर्मेट जरूर देना है। ये बॉडी टैटू का है, ये आपने नहीं देना है, ये बात ध्यान में रखिएगा। और नीचे आ जाते हैं, certificate, one certificate each tattoo, ये भी नहीं है। और कोविड का देखिए ये आप भी साइन करवा लीजिएगा डॉक्टर वगैरह से, ये भी मेरे ख्याल से अब इंपॉर्टेंट हो चुका है, तो ज़रूर आप इसको जो है लेकर जाइए, कोविड का सर्टिफिकेट भी आपसे मांगेंगे, ठीक है। और नो नो रिस्क सर्टिफिकेट है, मिस्टर एक candidate for recruitment rally hereby certificate that I have no Covid, तो ये भी कोविड का है, इसको भी आप लोग साइन करवा लीजिएगा, ये दोनों आपके साइन होकर ही जाएंगे। तो ये कुछ है कोविड और एफिडेविट टेन रुपीज का, ये आप लोगों को जरूर लेके जाना है। तो दोस्तों इस तरह से आप भर्ती जो है देख पाएंगे। याद रखिएगा पर्सनल डॉक्यूमेंट प्लस कोविड का डॉक्यूमेंट प्लस मेन जो आपका एफिडेविट है, ये दो चीजें आप लोगों ने जरूर लेके जानी है, ये बात ध्यान रखिएगा, वरना भर्ती में आपको एंट्री नहीं देने देंगे, ये बात ध्यान रखिएगा। तो ये है कंप्लीट इंफॉर्मेशन Indian Army की। मैं फिर से बता दूं, सबसे पहले आप लोगों की रजिस्ट्रेशन होगी, उसके बाद एडमिट कार्ड मिलेगा, फिर आप रैली में जाएंगे, फिर आपका मेडिकल होगा, फिर आपका रिटर्न होगा, देन आपको ये नौकरी मिलेगी। <laughs> रिटर्न हो सकता है पहले भी हो जाए। तो दोस्तों अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आया कमेंट करना, मुझे बताना, ताकि मैं आपकी पूरी तरह से गाइड जो है आप लोगों को कर सकूं। तो मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इसी तरह की और वीडियोस पाने के लिए। दोस्तों हमारे वन मिलियन सब्सक्राइबर बहुत जल्दी होने वाले हैं, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना।